साहित्य किसे कहते हैं? इसके बारे में सामान्य जानकारी हमें होना ही चाहिए। भाषा के माध्यम से अपने अंतरंग की अनुभूति अभिव्यक्त कर, कराने वाली कला साहित्य कहलाती है। साहित्य शब्द अंग्रेजी के लिटरेचर शब्द का पर्यायवाची है और इस सेमेस्टर में हमें कविताओं के बारे में अध्ययन करना है, इसलिए कविता क्या है इसके बारे में थोड़ा जानकारी हम प्राप्त करेंगे। आचार्य विश्वनाथ ने कहा है वाक्यम रसात्मकम काव्यम, अर्थात काव्य जो है वो वाक्य ही है लेकिन इसमें रस होता है। और हिंदी साहित्य के विख्यात इतिहासकार आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है कविता जीवन और जगत की अभिव्यक्ति है। और अंग्रेजी के विख्यात कवि पर्सी बैसी शेली जी ने कहा है poetry is the record of the best and happiest moments of the happiest and best minds. अब हम इस आ, सोचेंगे मानव जीवन में साहित्य का महत्व क्या है। अक्सर ये प्रश्न आ, लोग पूछते रहते हैं, अरे साहित्य पढ़ने की क्या आवश्यकता है। मानव जीवन में साहित्य का सबसे अधिक महत्व है क्योंकि <clears throat> साहित्य ही मनुष्य की बुराइयों का अंत करता है। साहित्य समाज का दर्पण होता है। समाज को साहित्य से ज्ञान की प्राप्ति होती है। <clears throat> हर युग में साहित्यकारों के द्वारा साहित्य लिखा जाता है। इस तरह समाज को ज्ञान की दीप दिखाने वाला है साहित्यकार, और उस साहित्यकार के रचनाओं को पढ़ने से हमें अंधकार से बाहर निकलने का रास्ता मिल जाता है।